डन हो चुका है, डन हो चुका है। अब मेरा यहाँ पर लिख रहा है कि भैया आपको claim करना है नेक्स्ट। फाइनली जो मैं अब nft claim करने जा रहा हूँ अपने टोन के वैलेट पे, यानी कि टोन कीपर या टेलीग्राम वैलेट, दोनों में से किसी पे। अब एक चीज़ और समझ लेते हैं कि इसका यूज क्या है, तब आपको समझ में आएगा claim करना चाहिए कि नहीं। उससे सो गाइस फाइनली pixelverse में nft claim करने का डेट आ चुका है एंड यह इनेबल भी हो चुका है। आप इसे claim कर सकते हैं। सारा प्रोसेस मैं आपके समक्ष इस वीडियो में करके दिखाऊंगा। मेरे पास दो फोन है, दो फोन मैं क्यों यूज कर रहा हूं आगे आप सबको पता चलेगा। यहाँ पर मैंने दो अकाउंट लिया हुआ है। मैं देख पा रहा हूँ कि एक अकाउंट में प्रॉब्लम आ रही है, वहीं एक अकाउंट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, वह claim हो जा रहा है। तो सारी चीज़ को हम लोग फिक्स आउट करते हुए और सारे प्रॉब्लम्स को भी देखते हुए इस वीडियो में अपनी nft को हम लोग claim करेंगे। ध्यान रहे कि चौदह अगस्त से पहले आप लोगों को claim कर लेना, इनका फाइनल अपडेट आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ों की यहाँ पर जरूरत पड़ रही है। पहले तो हमने बाईबिट या मेटामास्क या अदर कोई डिसेंट्रलाइज वैलेट को कनेक्ट कराया हुआ था। अब यहाँ पर जो आपको टोन का वैलेट कनेक्ट कराना है, इसीलिए इन लोगों ने दो जो है ऑप्शन दिया हुआ था, तभी आप nft on chain claim कर पाएंगे। चलिए ए टू जेड प्रोसेस इस वीडियो में हम लोग जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट crypto wala dost डीएमसी। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं एक लाइक एक comment के साथ। देखिए इस वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग रहा है, काफ़ी मैं टाइम से बैठा हूँ, सारी चीज़ को देख रहा हूँ, सारे चीज़ करने के बाद यह वीडियो बना रहा हूँ, समय लग रहा है। तो आप लोग प्लीज़ एक लाइक कर देंगे, एक comment कर देंगे तो उतने से ही मुझे मज़ा आ जाने वाला है। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके जल्दी से जल्दी साठ हज़ार करवाइए। क्यों नहीं हो रहा है सब्सक्राइब? चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए। पहले थोड़ा सा हम लोग इनका अपडेट देख लेते हैं, क्योंकि अपडेट से काफ़ी चीज़ें पता चलती है। देख सकते हैं कि इनके अपडेट में लिखा गया है कि आप लोग अपनी nft claim कर सकते हैं। यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि find out how to claim your NFT in Pixeltap and Pixelverse dashboard. यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से लिखा गया है। बाद में बताऊंगा कि इसका यूज क्या है। यहाँ पर देख सकते हैं कि बेनिफिट वगैरह मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि मिंटिंग is available चौदह अगस्त और इसका जो ट्रेडिंग है वो चौदह सितंबर दो हज़ार चौबीस से चालू होगा। यानी कहने का मतलब कि आप लोगों को चौदह अगस्त से पहले claim कर लेना है। चौदह अगस्त के बाद इसका सारा खत्म हो जाएगा, जैसा कि पिक्सीफाई का खत्म हो चुका है। अब देखेंगे तो आप पिक्सीफाई टोकन्स नहीं claim कर पाएंगे। इकतीस जुलाई लास्ट था, तो मैंने अपनी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताया हुआ है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि don't wait don't wait claim your Pixelverse early NFT now become a part of the exciting new era. ये सब सारी चीजें हैं, ठीक है। इसको हम लोग आगे देखेंगे क्या यूज है, claim करने से क्या फायदा होगा, क्या कोई प्रॉफिट है कि नहीं। सबसे पहले सारे प्रोसेस को हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो अभी आप लोगों को सबसे पहले आ जाना है अपने डैशबोर्ड में। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना pixelverse का यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन कर लेता हूँ। डैशबोर्ड ओपन करते ही कुछ आपको जो है इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपने कौन सा वैलेट कनेक्ट कराया है मुझे तो नहीं पता, लेकिन मैंने अपने वीडियो के माध्यम से दो चीज़ बताया हुआ था, एक बाइबिट एक मेटामास्क, ठीक है। दो तीन वीडियो बना करके आप लोगों को बताया हुआ था, अभी भी वीडियो मेरे चैनल पे है। तो आप लोग बस क्या करिए, crypto wala dost आगे जो भी आपको टॉपिक चाहिए उसका नाम लिख दीजिए, जैसे pixelverse Bybit wallet connect, तो आ जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए बाईबिट दिया हुआ है, जब हम बाईबिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैंने बाईबिट के साथ साथ टोन का भी एड्रेस कनेक्ट कराया हुआ है। अब यह सबसे पहले टोन को हमें कनेक्ट कराना है, तो यह कैसे कनेक्ट होगा, देखिए बहुत सिंपल है। सबसे पहले मैंने अपने चैनल पर दो वीडियो बनाया हुआ है, एक टोन कीपर का, एक टेलीग्राम वॉलेट का, तो उसको आप लोग जाकर के देख लेना किस तरीके से टेलीग्राम वॉलेट क्रिएट किया जाता है। अगर आपके पास टेलीग्राम वॉलेट है तो आपको सिंपल क्या करना है, जैसे ही देखिए यहाँ पर आएंगे, मैं आ जाता हूँ यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आ गए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको ऊपर जो टोन दिया हुआ है उस पर सिलेक्ट कर लेना है और आपको टैप कर देना है टेलीग्राम वॉलेट या टोन कीपर वॉलेट। अब सिंपल से कनेक्ट वॉलेट पे हमें जो है यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका फाइनली जो है अपना pixelverse में आपका जो है इस तरीके से यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, इस तरीके से यहाँ पर आपका जो है ton wallet और बाइबिट दोनों ऐड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा टोन नीचे ऐड हो चुका है। अब टोन ऐड करना इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो nft claim होगा या टोन के ही वॉलेट पर claim होगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर हो चुका है। अब अगेन मैं claim वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपका nft मिला होगा, आपको कॉमन, अनकॉमन, रेयर, इपिक जो भी मिल सकता है। और इन लोगों ने यह भी बताया हुआ था कि अगर आप 18 से 31 जुलाई के बीच में अपने जो लेवल को अपडेट किए होंगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिला होगा। तो आप लोग comment करिएगा किसी को मिला है कि नहीं, या फिर हवे में ये लोग बात किए हैं, ठीक है। अब इसके बाद पहले हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मेरा दिखा रहा है कि claim, हालांकि मुझे यहाँ पर कोई टोकन्स नहीं मिला हुआ था, लेकिन अब आप claim करें या ना करें ये आपका क्लेम्ड ही दिखाएगा क्योंकि इसका 31 जुलाई का डेट खत्म हो चुका है। मैंने वीडियो बना करके सब कुछ बताया हुआ है, तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर यूजर हैं तो आपको सारी गाइड ए टू जेड मिलती रहेगी, ठीक है। तो पिक्सीफाई का डेट खत्म हो चुका है, अब कोई भी मतलब नहीं मिलेगा। हाँ, आपने जो claim किया हुआ है वह स्टेक पे लगा है, उसको भी आगे मैं दिखाऊंगा कि विड्रॉ किस तरीके से कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर जो claim nft लिखा हुआ है, अगेन हमें इस पर क्लिक करना है, ठीक है। देखिए अब इस वैलेट में मेरा क्या लिख रहा है, समथिंग वेंट रॉन्ग, ठीक है, समथिंग वेंट रॉन्ग इस तरीके से लिख रहा है। एक चीज और मैं अभी दिखाना चाहूंगा, आप लोग ध्यान में रखना, इस फोन में हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इसको बायबिट में आकर के पेस्ट करूंगा, अब देखिए मेरे यहाँ पर जो है claim करने का अदर ऑप्शन दे नहीं रहा है। कौन से वैलेट में, जो अभी इस फोन में है। इसको मैंने नया बनाया हुआ था लिस्टिंग होने से कुछ दिन पहले, देखने के लिए कि क्या होता है क्या नहीं नए अकाउंट में। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी मुझे एक और ऑप्शन देखने को मिलना चाहिए अर्ली claim करके, जो इसमें मिलेगा वो यहाँ पर नहीं मिल रहा है, यानी कि इस वैलेट से अभी कोई यूज नहीं है। लेकिन मैंने आपको बताया कि हो सकता है कि आपको भी यह प्रॉब्लम देखने को मिले और टोन का वैलेट किस तरीके से कनेक्ट कराया जाएगा, क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हमने इसमें सब कनेक्ट कर लिया है। अब चलिए हम लोग आते हैं अपने दूसरे फ़ोन में। अगेन वही यहाँ पर देखिए मेरा वैलेट कनेक्ट है, आप लोग देख सकते हैं कि बायबिट टोन दोनों मेरा कनेक्ट है। सेम उसी तरीके से कनेक्ट करना है, बस टैप करेंगे टोन कीपर और टीजी वैलेट जो भी आपको कनेक्ट करना है कर लेंगे।
अब claim वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे इपिक मिला हुआ है और एडिशनल कोई भी बेनिफिट नहीं मिला हुआ है। देन हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो claim nft लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके समक्ष दे रहा है कि टोन का आपको वैलेट कनेक्ट कराना है और यहाँ पर देखिए आपका लिखा हुआ है कि to claim NFT you must connect Ton wallet. अब देखिए फीस की बात यहाँ पर आएगी और इन लोगों ने ऑफिशियल बताया भी हुआ है कि फीस कैसे लगेगी, तो मैं आगे धीरे धीरे जैसे ही प्रोसेस होगा बताते जाऊंगा, मतलब गैस फीस की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर कनेक्ट ton wallet पे आप क्लिक करिएगा, यहाँ से भी हो सकता है। और मुझे क्या करना है, यहाँ पर आप टोन कीपर या जो भी कनेक्ट करा सकते हैं। तो मैं फिलहाल टोन कीपर पर आता हूँ। हालांकि मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है किस तरीके से कनेक्ट कराया जाता है, लेकिन फिर से कनेक्ट कराने को बोल रहा है। तो अगेन हम लोग जो है यहाँ पर लोडिंग लिख रहा है। देखिए टोन कीपर भी आप कनेक्ट करा सकते हैं। इस फोन में मैंने टीजी का बताया, तो वीडियो लंबी है मुझे भी पता है, लेकिन आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट दे देना। डन हो चुका है, डन हो चुका है। अब मेरा यहाँ पर लिख रहा है कि भैया आपको claim करना है नेक्स्ट। फाइनली जो मैं अब nft claim करने जा रहा हूँ अपने टोन के वैलेट पे, यानी कि टोन कीपर या टेलीग्राम वैलेट दोनों में से किसी पे। नेक्स्ट स्टेप पे हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए समथिंग वेंट रॉन्ग इसमें भी लिख रहा है, लेकिन अभी भी हम लोग डैशबोर्ड में जाकर के इसको claim कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अभी लिख रहा है कि something went wrong, something went wrong. अब गैस फीस की बात करें तो मैंने मेरे जो है टोन कीपर में भी गैस फीस है एक डॉलर के करीब, सॉरी एक टोन के करीब, जो कि आठ डॉलर के करीब होता है। तो यहाँ पर कोई भी इशू नहीं है कि मेरे पास फीस नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखें तो फिर से वही लिख रहा है। तो अब हम लोग आ जाते हैं भैया फिर से। अब इनका जो डैशबोर्ड है, लिंक को हमने कॉपी करना है। कॉपी करके बाईबिट के यहाँ पर, चलो भैया शुरू से ही बता देता हूँ। यहाँ पर आप लोग आइए, वापस आ जाते हैं। यहाँ पर बाईबिट का हमने खोल लिया, वेब थ्री खोल लिया। अब डीएपी वाला जो यहाँ पर ऑप्शन लिखा रहता है, हमें इसी पर क्लिक करना रहता है। क्लिक करने के बाद जो आपका डैशबोर्ड का लिंक है, ये वाली या ये वाली, ठीक है, आपको मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम में। इस पर हमें क्लिक करना रहेगा। हमें क्लिक करते ही देगा कि भैया आप अपना वैलेट देख लीजिए कौन सा कनेक्ट है। अगर आपने कनेक्ट कराया होगा तो, अगर आप यहाँ तक नहीं किए हैं तो समझ लीजिए कि आप तो सारी चीज़ छोड़ चुके हैं। फिर इस प्रकार से देगा, ठीक है। अब हम थ्री डॉट पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर पिछले अकाउंट में मैंने क्या दिखाया कि यहाँ पे यह वाला ऑप्शन नहीं दे रहा था, लेकिन बस यह दे रहा था, तो हमें इसकी ज़रूरत है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर मेरा कॉमन nft दे रहा है, क्योंकि अभी ये देखिए वहां वाला नहीं आ रहा है, pixeltap वाली nft claim ओके नहीं आ रही है, यहाँ वाला ऑप्शन दे रहा है। और अगेन हम लोग यहाँ पर देखें पिक्सीफाई की बात करें, पिक्सीफाई का कैमरा कैसे चालू हो गया भाई, कैसे, अच्छा बड़ा सिंपल है यार। अब यहाँ पर देखें तो लिखा है कि claiming is finished, तो ये भैया claiming फिनिश्ड हो चुका है, डेट वगैरह खत्म हो चुका है। अब claim वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करते हैं तो फिर से देखिए वैलेट मेरा ऑलरेडी कनेक्ट है। सिंपल तरीके से यहाँ पर भी ठीक उसी प्रकार से वैलेट कनेक्ट कराया जाएगा।
claim अवतार अपने टोन के वैलेट में एड्रेस पर लेके चले जाएंगे ऑन चैन पर, तब आपका यहाँ पर जो है फीस लग सकता है। यह डिपेंड करता है कि नेटवर्क कितना फीस चार्ज कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए कंफर्मेशन के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है, देखते हैं कि रिडायरेक्ट करता है या फिर। अब दोस्तों यहाँ पर देखें तो यह रिडायरेक्ट नहीं कर रहा है, बल्कि क्या कर रहा है कि आपको अपने टोन कीपर पे आ जाना है, ठीक है। टोन कीपर पर आएंगे, जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं कि लिख रहा है कि आपका लगभग इतना टोन फीस लगेगा, ठीक है, इतना टोन फीस लगेगा। और सबसे बड़ी बात है कि उसके बाद इन लोगों ने क्या किया हुआ है, कॉल कॉन्ट्रैक्ट का आधा टन ये लोग फीस ले रहे हैं और यह इनके कॉन्ट्रैक्ट का जा रहा है, यानी कि यहाँ पर जो है इनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस पर जा रहा है। नेटवर्क फीस तो इतना ही लग रहा है, लेकिन इनके कॉल कॉन्ट्रैक्ट पर देख सकते हैं कि इतना एनएफटी यहाँ सॉरी 3.43 डॉलर के करीब यहाँ पर चला जा रहा है। तो क्या इसे अभी हमें claim करना चाहिए कि नहीं? तो देखिए अभी फिलहाल के लिए मैं इसको claim नहीं करने जा रहा हूँ, क्योंकि यह मेरी कॉमन एनएफटी है, ठीक है। और इसका यूज क्या होगा पहले इसको जान लेंगे, तब जो है claim करना है कि नहीं ये थोड़े अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग स्लाइड करेंगे इसको तो यहाँ पर फीस वगैरह कटेगा, आपका लगभग, अ, 3.34 डॉलर के करीब लगेगा और आपका एनएफटी यह वाली claim हो जाएगी। यह मुझे लग रहा है कि जो यहाँ पर दिया हुआ है यह pixelverse के डैशबोर्ड की एनएफटी है, ठीक है। लेकिन मेरी जो इपिक है वह अभी मेरे डैशबोर्ड से claim, अ, pixeltap से claim नहीं हो रही है, एरर चल रहा है, इस वजह से उसको मैं अभी छोड़ा हुआ हूँ। जैसे ही वह claim होगी मैं आपके समक्ष वीडियो बनाऊंगा कि आगे क्या प्रोसेस है। लेकिन अभी देखिए आप इसको claim कर सकते हैं। claim करने पर यहाँ पर क्या हो रहा है कि इनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस पे ऊपर जो कॉल कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ था उस पे थ्री डॉलर का यानी कि जीरो पॉइंट फाइव का टन का फीस आ रहा है और नीचे जो नेटवर्क फीस है वो तो काफ़ी कम लग रहा है, आपने देखा। तो इस वजह से इसको मैं अभी claim नहीं कर रहा हूँ, छोड़ दिया हूँ, ठीक है, इसको मैंने छोड़ दिया हुआ है। अगर यह मेरा जो है बोट वाला, बोट वाला अगर ओपन होगा तो मैं इसे claim करूंगा, ठीक है। अब एक चीज़ और समझ लेते हैं कि इसका यूज क्या है, तब आपको समझ में आएगा claim करना चाहिए कि नहीं। उससे पहले यहाँ पर देखिए स्टेकिंग वाले पर जैसे ही हम लोग टैप करेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आपका जो टोकन आपने claim किया है पिक्सीफाई का वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब इसके बाद यहाँ पर अनस्टेक वाला ऑप्शन इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो ऑप्शन दिखा हुआ है ऐसे एरो रेड करके, यहाँ पर देखिए तो आप इसे विड्रॉ कर सकते हैं। विड्रॉ करने के लिए आपका आपके जो इथेरियम वैलेट में चला जाएगा या स्वैप होकर जाएगा। और यहाँ पर भी देखें तो आपका फीस लग रहा है लगभग लगभग यहाँ पर, अ, फोर पॉइंट एट डॉलर के करीब, ठीक है। तो इतना फीस यहाँ पर भी लग रहा है, तो इस वजह से मैं इसको भी claim नहीं कर रहा हूँ। और एक चीज़ और, यहाँ पर आप claim करेंगे तो आपको केवल उनहत्तर यानी कि दस परसेंट ही टोकन मिलेगा, बाकी आपका लॉस्ट हो जाएगा। इसलिए मैं कहूँगा कि दो साल वेट करना ही जरूरी है, ठीक है। अब हम लोग समझ लेते हैं कि भैया यह कितना जरूरी है, मतलब एनएफटी का क्या यूज है। लिखा हुआ है कि these NFT are the first to be use within the Pixelverse Pixelverse multiverse offering unique in game character skin that customize your gaming experience. अब शायद से ये लोग अपना जो भी पिक्सल चैन लेके आ रहे हैं मल्टीवर्स का, उसमें गेमिंग वगैरह होगा, उसमें इस एनएफटी के थ्रू आप अपना कैरेक्टर का स्किन वगैरह चेंज कर सकते हैं। यही सब हमें देखने को मिल रहा है। उससे हो सकता है कोई एडिशनल बेनिफिट देखने को मिले। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक्सक्लूसिव बेनिफिट पिक्सीफाई स्टेकर, जो पिक्सीफाई के स्टेकर हैं उनको क्या मिलेगा, मतलब जो टोकन स्टेक किए हैं। यहाँ पर देखिए bonus multiple, increase your staking reward और इनहेंस और enjoy higher chance of obtaining rare item in loot box वगैरह, ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर गेमिंग वगैरह होने वाली है। तो कुल मिलाकर के आपने क्या देखा, कुछ भी नहीं। यहाँ पर एकदम स्कैम ही चल रहा है, फ्रॉड ही चल रहा है, कोई भी मतलब हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो आप लोग अब सोच लेना कि आप लोगों को nft claim करना है कि नहीं। मेरी बताऊं कि मैं nft claim करूंगा कि नहीं, तो मैं अपनी इपिक वाली nft को claim करूंगा, ये मेरा फाइनल डिसीजन है। कॉमन वाली को नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ पर फीस ज़्यादा लग रहा है। अब दोस्तों उम्मीद है कि सारी चीज़ मैंने एक बच्चे को जैसे समझाया जाता है वैसे समझाया होगा। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो एक लाइक करिएगा। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, क्यों नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं, बस इसका रीजन बता दीजिए। रीजन छोड़िए, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल, बड़ा मजा आ जाने वाला है। चलिए और भी प्रोजेक्ट आते हैं, सारे अपडेट आपको टेलीग्राम में मिलता रहता है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Take care.